Hello and welcome to online Adda for study for learning. दोस्तों स्वागत है आप सभी का। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कई बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है प्राथमिक भर्ती को लेकर CM YOGI की अहम बैठक के बारे में। साथ ही साथ अगर बात की जाए और भी कई और बड़ी लेटेस्ट अपडेट के बारे में, वीडियो को आप लाइक कर दें और शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारी सबसे पहले मिलती रहे। शुरुआत करते हैं सबसे पहली अपडेट के साथ।
दोस्तों UPSSSC PET को लेकर बेस्ट बुक आ चुकी है जो कि चक्षु प्रकाशन की है। और जैसा कि आप जानते हैं कि UPSSSC की भर्तियों में ऑनलाइन से आप कुछ भी पढ़ेंगे आपके पेपर में कुछ भी नहीं फंसेगा, क्योंकि UPSSSC के ज़्यादातर जो पेपर होते हैं वो ऑफलाइन या फिर आपके जो बुक्स होती हैं उनसे आधारित ही देखने के लिए मिलते हैं। और UPSSSC PET क्वालिफाई करने के लिए आपको एक बेस्ट बुक ही परचेज करनी चाहिए जिसमें आपका सिलेबस और महत्वपूर्ण क्वेश्चंस का समावेश हो, साथ ही साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी आपको मिलें। और ये सब कुछ आप सभी को मिलते हैं UPSSSC की पीईटी की बेस्ट बुक जो कि आप सभी के सामने है चक्षु प्रकाशन की, जिसमें 2200 से ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन, 6 सॉल्व पेपर, इसके अलावा और भी बहुत कुछ, जैसा कि आप सभी अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। इस बुक में महत्वपूर्ण क्वेश्चंस के साथ आपको मिलती है डिटेल उत्तरमाला, साथ ही साथ व्याख्यात्मक हल भी। UPSSSC की संपूर्ण गाइड के साथ इनका प्रैक्टिस सेट भी आता है जिसको आप परचेस करके अपनी तैयारी को और भी मजबूत बना सकते हैं। इन दोनों बुक्स के लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। आप Amazon या FLIPKART से या फिर अपने नज़दीकी स्टोर से परचेस कर सकते हैं। लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है।
उत्तर प्रदेश के अंदर पिछले चार से पाँच सालों के अंदर कोई भी नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी नहीं हुआ है, लेकिन इसी बीच लाखों बीएड और बीटीसी करने वाले अभ्यर्थियों की संख्या भी बढ़ी है। अब उत्तर प्रदेश में नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर अभ्यर्थी मांग तो करते थे, लेकिन B.Ed Vs BTC का मुद्दा आ जाने के बाद से अब ये मुद्दा और भी साइड में हो गया है। इसी को लेकर अगर बात की जाए, उत्तर प्रदेश सरकार के माध्यम से एक नोटिस जारी किया गया जो कि आप सभी के सामने है। अपर मुख्य सचिव, प्रमुख सचिव, बेसिक शिक्षा विभाग, उत्तर प्रदेश शासन के माध्यम से लिखा हुआ है कि उत्तर प्रदेश विधान परिषद विनिमय समीक्षा जो बैठक है वो देखने के लिए मिलेगी लगभग 29 अगस्त 2023 को, यानी कि आज की तारीख में। लेकिन उससे पहले काम की बातें क्या हैं वो आप अच्छे से समझ लें। यहाँ पे आप सभी के सामने लिखा है कि बेसिक शिक्षा विभाग के अंदर आज जो बैठक होने वाली है दो बजे से, इसमें अगर बात की जाए टीचर्स के ट्रांसफ़र के बारे में बात की जाएगी। इलाहाबाद के अंदर जो बेसिक शिक्षा निदेशालय के अंदर आग लगी है उसकी जानकारी दी जाएगी। साल 2017 के प्रदेश के सहायता प्राप्त जूनियर हाई स्कूल सेवानिवृत्त टीचर्स की कर्मचारियों को पेंशन दिए जाने के बारे में बात की जाएगी। परिषदीय विद्यालयों में मौलिक नियुक्तियों का रास्ता खोलने के लिए और चयन बोर्ड सहित मांग किए गए आयोग को बहाल किए जाने के संबंध में, यानी कि बहुत सारे लोगों के माध्यम से मांग की जा रही थी कि चयन बोर्ड इसके अलावा जो पुराने आयोग हैं उनको बहाल कर दिया जाए इसके संबंध में। इसी तरीके से एक मुद्दा देखने के लिए मिलता है बीएड और टीईटी 2011 के अभ्यर्थियों को नियुक्ति किए जाने के संबंध में, क्योंकि यहाँ पे बीएड टीईटी दो ग्यारह का जो विवाद है वो काफ़ी लंबे समय से चल रहा है। बीएड टीईटी 2011 के अभ्यर्थी काफ़ी लंबे समय से नियुक्ति की मांग कर रहे हैं, नौकरी की मांग कर रहे हैं। आज इसको लेकर भी बैठक देखने के लिए मिलेगी। बेसिक शिक्षा परिषद के संचालित प्राथमिक व उच्च प्राथमिक विद्यालयों में शिक्षकों के मृतक आश्रितों की नियुक्ति प्रदान किए जाने के संबंध में यहाँ से जो जानकारी है वो देखने के लिए मिलेगी। पाँच वर्ष की अवधि में टीईटी उत्तीर्ण करने वालों को दिए जाने के संबंध में। इसी तरीके से प्रदेश के प्राथमिक में कार्य करने वाले शिक्षा मित्र अन्य प्रांतों की भांति समान वेतन, टीईटी योग्यता और भी बहुत सारे मुद्दों को लेकर बात होगी। इसके साथ अगर बात की जाए कई और मुद्दों को लेकर तो वो भी नीचे लिखा हुआ है कि प्रदेश में प्राथमिक विद्यालय में अनुदेशकों का मानदेय बढ़ाए जाने के संबंध में भी बात की जाएगी और प्रदेश के सहायता प्राप्त एडेड जूनियर विद्यालय में लिपिकों के रिक्त पदों को संबंध में यहाँ से जो बैठक है वो देखने के लिए मिलेगी। इसी तरीके से कई और यहाँ पे मुद्दे लिखे हुए हैं जो कि आप सभी के सामने हैं। इसमें प्राथमिक से लेकर जूनियर, इसके अलावा इनसे संबंधित तमाम भर्ती और तमाम कार्यों के बारे में आज बैठक होने वाली है। अब इस बैठक में क्या होता है वो आप सभी को दोपहर या देर शाम तक इस वीडियो के माध्यम से जानकारी आपको अवश्य मिल जाएगी। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को अवश्य दबा लें, क्योंकि यहाँ पे कोई नई शिक्षक भर्ती को लेकर तो बैठक देखने के लिए नहीं मिल रही है जिसमें लिखा हुआ है, लेकिन प्राथमिक से जुड़े हुए कई मुद्दों को लेकर बैठक देखने के लिए मिलेगी। प्राथमिक भर्तियों को लेकर, चाहे वो पुरानी भर्ती हो, मृतक आश्रितों की भर्ती हो या इसके अलावा कोई और। चलिए बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है B.Ed Vs BTC मामले को लेकर। B.Ed Vs BTC मामले को लेकर अब एक बार फिर से जो मामला है वो गर्म हो गया, क्योंकि आप जानते हैं कि पहले सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने 11 अगस्त को ऑर्डर दिया था और उस ऑर्डर के आधार पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के माध्यम से बताया गया था कि बीएड को लेकर 28 जून 2018 को जारी किया गया नोटिफिकेशन रद्द किया जाता है। तो वहीं दूसरी तरफ कल दे, देर रात आते आते सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के माध्यम से सुनवाई करते हुए एक और ऑर्डर यहाँ पर जारी कर दिया गया B.Ed Vs BTC को लेकर, जिसमें B.Ed Vs BTC को लेकर सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के माध्यम से कहा गया कि जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने 11 अगस्त 2023 को ऑर्डर दिया है उसको लागू करना चाहिए, क्योंकि ऐसे लागू कर देने से निश्चित तौर पर बीएड करने वाले छात्रों को तो बड़ा झटका है ही है, क्योंकि वहाँ पर बिहार शिक्षक भर्ती के अंदर उनको इस शर्त पर बैठने का मौका तो मिल गया था कि भाई अभी एनसीटीई ने कोई गाइडलाइन जारी नहीं की है। लेकिन इसी बीच बिहार के कई अभ्यर्थियों के माध्यम से एक बार फिर से तीन जजों की खंडपीठ के अंदर मामले को ले जाया जाता है, जिसमें वो मांग करते हैं कि बीएड छात्रों को सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के माध्यम से दिए गए ऑर्डर के आधार पर बाहर कर दिया जाए। इसी मुद्दे पर सुनवाई करते हुए जस्टिस अनिरुद्ध बोस जी के माध्यम से बिहार सरकार को बताया गया कि जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने 11 अगस्त 2023 को ऑर्डर दिया है उसको फॉलो किया जाना चाहिए और उसके आधार पर आगे की जो प्रक्रिया है वो होनी चाहिए। अब B.Ed Vs BTC को लेकर ये ऑर्डर भी काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। हालांकि अभी तक इसको लेकर लिखित में ऑर्डर जारी नहीं हुआ है, क्योंकि अगर लिखित में जारी हो जाता तो बहुत सारी चीज़ें और भी स्पष्ट हो जाती। मैं इसको लेकर एक अलग से वीडियो बनाकर आपको जानकारी भी दूंगा, क्योंकि इस ऑर्डर के अंदर जो जानकारी जजेस के माध्यम से दी गई है वो थोड़ी सी अलग भी है। क्यों, इसको लेकर मैंने डिटेल में कल देर रात वाले वीडियो में भी बात की थी, जाकर आप लोग चेक भी कर सकते हैं। फिलहाल बीपीएससी के माध्यम से निकाली गई भर्ती को लेकर भी बीएड छात्रों पर खतरा मंडराने लगा है। पहले ही छात्र परीक्षा देने नहीं जा रहे थे, लेकिन बीपीएससी के बयान के बाद गए थे और अब सुप्रीम कोर्ट का आदेश उनके लिए जले पर नमक जैसा है। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में। आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से करके बेल आइकन को दबा लें। एल टी ग्रेड, TGT, PGT और साथ ही साथ नए आयोग को लेकर दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि एल टी ग्रेड शिक्षक भर्ती के लिए लगातार अभ्यर्थी धरना प्रदर्शन करके मांग कर रहे हैं। कल की तारीख में अभ्यर्थियों के माध्यम से एल टी ग्रेड शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी करने के लिए उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग पर धरना प्रदर्शन किया गया, जिसके बाद छात्रों को कोई ज़्यादा बड़ा आश्वासन तो नहीं मिला। अभ्यर्थियों ने एक बार फिर से ऐलान किया है कि वो आने वाली पाँच सितंबर को फिर से धरना प्रदर्शन करेंगे। वहीं दूसरी तरफ बात की जाए टीजीटी, पीजीटी और नए आयोग को लेकर, तो यहाँ पे आपको जानकारी देखने के लिए मिलेगी। शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के अधिनियम उन्नीस सौ बयासी को बहाल करने की मांग उत्तर प्रदेश के माध्यमिक शिक्षकों के माध्यम से इस मुद्दे को उठाया गया है। असल में मामला ये है कि टीजीटी पीजीटी के जो टीचर्स होते हैं उनको लेकर यहाँ पे पुराने जो अधिनियम थे उनको मान्य करने की मांग की जा रही है, क्योंकि ये होता था कि जो टीजीटी पीजीटी के टीचर्स होते थे उन पर कार्रवाई किए जाने का जो अधिकार था या फिर जो कार्रवाई की जाती थी उससे पहले चयन बोर्ड से सलाह ली जाती थी और चयन बोर्ड की संस्तुति के बाद ही किसी टीचर्स के ऊपर कोई कार्रवाई देखने के लिए मिलती थी। अब जब चयन बोर्ड ही नहीं रहेगा तो उनका जो अधिनियम है वो भी खत्म हो जाएगा और नए शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के अंदर ऐसा कोई भी प्रावधान नहीं है। इसी को लेकर टीजीटी पीजीटी टीचर्स के माध्यम से मांग की जा रही है कि पुराने अधिनियम को बहाल कर दिया जाए, जिससे कि जो भी यहाँ पे टीचर्स का शोषण होगा वो ना हो सके। बात कर लेते हैं बिहार लोक सेवा आयोग के माध्यम से जारी की गई एक और नोटिस के बारे में, जिसको लेकर लिखा है विज्ञापन संख्या छब्बीस दो हज़ार तेईस विद्यालय अध्यापक नियुक्ति प्रतियोगिता परीक्षा नौ से लेकर दस और ग्यारह से लेकर बारह के ऑनलाइन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चार नौ से लेकर बारह नौ दो हज़ार तेईस के बीच में देखने के लिए मिलेंगे। वहीं दूसरी तरफ अगर बात की राज्य के बाहर के अभ्यर्थियों के बारे में, तो वो लिखा हुआ है कि सत्यापन का जो पटना मुख्यालय बनाया जाएगा, अभ्यर्थी अपने दस्तावेज निर्धारित अवधि के अंदर अपने जिला मुख्यालय पर जाना और कराना सुनिश्चित करें। फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से इतना ही। Thank you for watching this video.